हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं आपकी फ्रेंड माधुरी। आज मैं आप लोग के लिए आम, kacche aam ka sharbat लेकर आई हूँ। आज देखिए कैसे बनाया जाता है, आप और हम मिलके बनाते हैं kacche aam ka sharbat. ये देखिए आम, ये आजकल वायरस की वजह से आम तो पहले से धुल के रखे हुए हैं, लेकिन या फिर से एक बार धो लीजिएगा ठंडे पानी में अच्छे से डिप करके, ऐसे धो करके इसको साफ कर लीजिएगा। ये देखिए मैंने इसको दो तीन पानी से धो लिया, लेकिन आपको दिखाने के लिए एक बार पानी में इसको ऐसे रख लिया। ये देखिए धो करके इसको आप कुकर में डाल लीजिएगा। ये देखिए कुकर में थोड़ा सा आधा गिलास पानी मैंने डाल रखा है, ये कुकर में डाल लेंगे हम सारा आम। आम डालने के बाद में गैस ऑन करके इसका ढक्कन लगा लेंगे और इसको चार सीटी आने तक हम इसको पकने देंगे। अब पकने के बाद में ठंडा कर लेंगे, ठंडा करके फिर हम आपसे मिलते हैं। चलिए फ्रेंड्स, हमारा आम बॉईल हो गया है। ये देखिए इस तरह से पक जाना चाहिए। और ये पकने के बाद में हमने इसको दो घंटे फ्रीज में रख दिया है, और आपको ज़्यादा जल्दी हो तो एक घंटा फ्रीज़र में रख दीजिएगा। अब चलिए इसको बनाने का तरीका आपको बताते हैं। एक बड़ा बाउल ले लीजिए, बड़े बाउल में इसको ये ऊपर का पोर्शन ऐसे इसका थोड़ा सा काट लीजिए, ऐसे काट लेंगे और इसके अंदर का सारा पल्प निकाल लेंगे। और इसका पल्प सब निकालने के बाद में ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए ये ऐसे इसको स्पून से सबको अलग कर लेंगे। ऐसे इसका जो अंदर जो इसका गूदा है सब निकाल लेंगे। और इसे गूदा निकालने के बाद में इसको निकाल के फेंक देंगे। ये जो ये काम का नहीं है, इसके अंदर का जो गूदा यही निकाला जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये इसका पल्प पूरा हम लोग निकाल लिए हैं गूदा। ये देखिए पूरा पल्प, ये लगभग आधा किलो आम है, इसका इतना पल्प निकला है। ये देखिए ये ऐसे ऐसे मैश कर लेंगे। ये देखिए आसानी से चम्मच से मैश हो जा रहा है। अगर आपसे मैश ना हो तो आप बीटर यूज़ कर सकते हैं, और अगर ना उससे भी ना हो तो मिक्सी में हल्का सा चला लीजिए, ये हो जाता है। अब देखिए ये चलाने के बाद में इसमें थोड़ा सा हम लोग ठंडा पानी, चिल्ड वाटर डालेंगे। आपका अगर इच्छा हो तो आप इसमें मटके का भी पानी डाल सकते हैं और उसको भी डाल के मिक्स कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो गया अच्छा सा, देख रहे हैं ना, ये अच्छा सा मिक्स हो गया।
देखिए फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स इसको ऐसे मिला लिए। अब इसमें क्या क्या पड़ेगा ये देखिए। ये देखिए वन टेबल स्पून शुगर है, पिसी चीनी है, इसको आप डाल लीजिए, मिक्स कर लीजिए इसमें अच्छे से। ये देखिए भुना पिसा जीरा है, इसको मिक्स कर लीजिए। ज़्यादा सा डालिएगा, इसमें स्वाद इसका बहुत अच्छा आता है और इसको खट्टा मीठा ही लगता है पीने में, बहुत टेस्टी लगता है पीने में। और ये देखिए थोड़ा सा सेंधा नमक डालिएगा, थोड़ा सा डालिएगा, क्योंकि हम इसमें तीनों तरीके के नमक डाल रहे हैं। थोड़ा थोड़ा डालिएगा अपने टेस्ट के अनुसार, बाद में टेस्ट करके आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सादा नमक डाल दिए, थोड़ा सब सब वन फोर टीस्पून ही डालिएगा, नहीं तो ज़्यादा डाल देंगे तो फिर वो ख़राब हो जाएगा। ये देखिए सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। अब चलिए इसको हम लोग ग्लास में डालते हैं। ये देखिए ये ग्लास ले लेंगे, ग्लास में कुछ आइस क्यूब्स क्रश करके रखी है मैंने, वो डाल देंगे। ये देखिए डाल दिए। और ये जो पल्प है इसको थोड़ा सा थोड़ा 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 करके इसमें पोर कर देंगे। ये देखिए ये अच्छा सा खट्टा मीठा आपका आम का शरबत, kacche aam ka sharbat तैयार हो गया है। ये ज़रूर आप पीजिएगा और सबको पिलाएगा। और गाइस एक बात और बताना भूल गए हम, थोड़ा सा इसमें पुदीना की पत्ती हाथ से तोड़ करके डालिएगा, बहुत अच्छा स्वाद आता है, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। आप बनाइएगा ज़रूर और ट्राई ज़रूर करिएगा और पी के देखिएगा और इसको पसंद ज़रूर करिएगा। देखिए हमारा शरबत लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और इंस्टाग्राम पे हमको फॉलो करिए। हम नीचे इसका नाम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। हाँ और गाइस, और ये आप लोग इसका बेनिफिट मेडिकल टर्म्स इसके साथ ये है कि ये हम लोगों को खून की कमी हमारी दूर करता है, ये हमको गर्मी से बचाता है और ये पेट की गर्मी भी ख़त्म करता है और डिहाइड्रेशन से हमें बचाता है। ये ज़रूर पीना चाहिए गर्मी में, आप इसको ज़रूर पीजिए और आप इसको पिएंगे तब आपको पता चलेगा ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। गर्मी में इसको ज़रूर पीना चाहिए और इसको पीजिएगा।